हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको दो स्कॉटलैंड के प्लेयरों के बीच में खेली गई हुई एक ज़बरदस्त जो है बढ़िया सी गेम दिखाऊंगा। ये ब्रिलियंसी 1980 में खेली गई थी, जहां पे White से खेल रहे हैं Geoff Chandler वर्सेस Black से खेल रहे हैं Alastair F White. और इस गेम में White ने सिर्फ मूव नंबर सेवन पे काफ़ी कमाल का Queen Sacrifice दिया एंड जो है ज़बरदस्त अटैक किया। सो आइए देखते हैं गेम, जहाँ पे White ने गेम की शुरुआत यानी कि ओके चैंडलर ने गेम की शुरुआत ई फोर से की एंड now White ने रिप्लाई दिया, I mean Alastair F White ने रिप्लाई दिया D six. So okay Pirc defence and now D four, knight F six, knight C three and now G six, bishop to C four, bishop G seven and now queen E two. और इस पोजीशन में Black ने नाइट टू सी सिक्स खेला और शायद Black ने उम्मीद लगाई थी कि नाइट एफ थ्री आएगा पॉन ऑन डी फोर को सेव करने के लिए, या फिर जो है बिशप टू ई थ्री ऐसा कुछ खेला जाएगा। बट इस पोजीशन में दोस्तों White ने अपना पॉन ऑन डी फोर सेक किया। पहले White ने खेला ई फाइव, बट White का प्लान ये नहीं है। White का प्लान जो है आगे चल के काफ़ी बढ़िया है। सो यहाँ पे Black ने सोचा हो कि नाइट कैप्चर्स डी फोर आ रहा है और उसके बाद जो है क्वीन पे अटैक है, सी टू पॉन पे अटैक है, क्वीन मूव होते ही जो है pawn captures on E five भी पॉसिबल है। सो नाइट जो है डी फोर पे है, उसको सपोर्ट भी मिल रहा है। सो Black ने जो है simply knight captures on D four खेल दिया और अब White ने अपना ओरिजिनल प्लान जो है वो रिवील किया। सो दोस्तों वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए आप क्या खेलोगे। यह मूव नंबर सेवन है और White ने अपनी Queen Sacrifice कर दी with pawn captures on F six. Now knight captures on E two, F captures on G seven. So पहले रुक पे अटैक है, सो आप नाइट को सेव नहीं कर सकते, so rook to G eight and now knight G captures on E two. So इस सेक्रीफाइस से हमें क्या मिला? हमारे पास जो है अब तीन माइनर पीसेस है क्वीन के बदले में। और अर्ली मिडल गेम में दोस्तों माइनर पीसेस जो है वो डोमिनेटिंग होते हैं, मतलब रुक होती है या फिर क्वीन होती है, वो रुक या क्वीन जो होते हैं वो आगे चल के एक्चुअली गेम में जो है वो काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। बट इनिशियल पोजीशन पे क्या होता है कि पॉन्स इतने एक्शन नहीं होते हैं। सो इसी की वजह से लाइन्स कुछ जो है ज़्यादा ओपन नहीं होती, तो वहाँ पर नाइट्स एंड बिशप जो है वो ज़्यादा डोमिनेट करते हैं गेम को। सो यहाँ पे तीन माइनर पीसेस क्वीन के सामने जो है अच्छा ही कंपनसेशन है। और इस पोजीशन में बेटर था Black के लिए कि वो रुक कैप्चर्स ऑन जी सेवन खेलते, जिसमें okay bishop H six possible था and after rook to G eight okay White जो है वो एच फोर के लिए जा सकता था ताकि पॉन ऑन जो है जी फाइव खेल के इस बिशप को ट्रैप ना किया जाए। बट ये पोजीशन जो है अभी भी तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है। बट गेम में knight G captures on E two के बाद Black ने खेला सी सिक्स, जिसकी वजह से White को मौका मिला कि वो पावरफुल पॉन जी सेवन पर मेंटेन कर पाए और उसी की वजह से Black का किंग काफ़ी वीक हुआ। किंग ही नहीं, ये रुक जो है कभी गेम में ही नहीं आ पाया। सो आइए देखते हैं, bishop to H six White ने खेला। सो अभी जो है pawn G seven completely safe है एंड now E six. सो यहाँ पे Black की थ्रेट क्या है दोस्तों? Black की थ्रेट है pawn on G five push करना, बिशप को ट्रैप करना and then queen F six करके जो है उसको विन करने की ट्राई करना, यह थ्रेट है। So H four, so G five जैसी जो है कोई आइडिया है उसको स्टॉप कर दिया एंड now D five, bishop पे अटैक है बट लॉन्ग कैसल। सो अभी आप बिशप को मार नहीं सकते, रुक कैप्चर्स ऑन डी एट आ रहा है and now queen to E seven Black ने खेला।
सो अभी भी White ने अपने इस बिशप को सेव नहीं किया। White ने यहाँ पे खेला knight to F four. Point है कि आप बिशप को मार ही नहीं सकते, otherwise knight to E four और उसके बाद जो है bishop to G five knight F six winning है, या तो फिर जो है नाइट सीधा ही डी सिक्स पे जो है वो भी वहाँ पे विन है। So knight to F four के बाद गेम में खेला गया bishop to D seven. So again दोस्तों वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि White ने यहाँ पे क्या खेला होगा। रेडी, किंग बीच में है, दैट मीन्स आपको डी फाइल या तो ई फाइल ओपन करनी चाहिए। सो White ने यहाँ पे खेल दिया bishop captures on D five. अगर आप जो है सी पॉन से कैप्चर करते हो then okay knight F captures on D five, और इस पोजीशन में क्या हो रहा है दोस्तों, अगर आप वापस से कैप्चर करोगे then again knight captures D five, और ये पोजीशन जो है हम आगे चल के थोड़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे तो तब बात। फिलहाल के लिए knight F captures on D five के बाद से आप जो है क्वीन टू डी एट खेलते हो। सो आप क्या करते हो कि ई फाइल ओपन नहीं करना चाहते जहाँ पे आपका किंग है, बट इस पोजीशन में फिर बिशप टू जी फाइव और यहाँ पे देखिए knight to F six stop नहीं हो रहा है, दैट मीन्स ये पोजीशन जो है कंप्लीटली विनिंग है, क्योंकि किंग क्वीन मूव होते ही knight to F six check और बाद में किंग मूव करना पड़ेगा वो भी डिस्कवर में। सो उसके बाद जो है knight captures on G eight, वो फ्री में जा रहा है rook, right. So completely winning position है। सो क्या होता है bishop captures D five and then E captures D five होता है। सो यहाँ पे दोस्तों वो लाइन कवर हो जाएगी जो मैंने अभी आपको बोला। So knight captures on D five, C captures D five, अभी नाइट कैप्चर्स डी फाइव। सो देखिए लाइन कवर हो गई, राइट। सो इस पोजीशन में से आप जो है वो क्वीन टू डी एट के लिए जाते हो, राइट। बट देन पहले जो है रुक का check and then bishop E six, right खेलना फोर्स, और वहाँ पे जो है बाद में bishop to just G five and then knight F six जो है वो कम्प्लीटली विनिंग है। और दूसरी ओर सही इसी पोजीशन में आप क्वीन डी सिक्स खेलते हो, राइट। आप सब कुछ जो है सेव रखने की ट्राई करते हो, एफ सिक्स जो है उसको सेव ध्यान दे रहे हो, सी सेवन पे ध्यान दे रहे हो, but then rook H two E one और अब बिशप ई सिक्स में जो है simply knight F six winning है। और सही इसी पोजीशन में आप किंग टू डी एट के लिए जाते हो, then bishop to G five check and after king C eight. यहाँ पे जो है आप चाहो तो नाइट एफ सिक्स करके विन कर सकते हो या चाहो तो नाइट ई सेवन चेक देके क्वीन को विन कर सकते हो। सो ये पोजीशन भी जो है वो बेसिकली White के लिए विनिंग थी। सो इसीलिए bishop captures on D five के बाद यहाँ पे इस बिशप को किसी भी पॉन से कैप्चर नहीं किया जा सकता। सो गेम में एक्चुअली Black ने खेला लॉन्ग कैसल और अब White ने अपना बिशप सेव किया, bishop to B three and now bishop to E eight. So यहाँ पे ओके Black जो है कुछ पीसेज एक्सचेंज करना चाहता है एंड now जी थ्री पहले। जी थ्री का रीज़न ये है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या कर रहे हो कि ओके नाइट को जो है वो सपोर्ट भी दे रहे हो और साथ साथ अपने पोन जो है एच फोर को भी सपोर्ट दे रहे हो, क्योंकि शायद ये हो सकता है कि रुक कैप्चर्स में हमें जो है रुक कैप्चर्स खेलना है और उस केस में जो है H four pawn under attack था, सो इसीलिए राइट। यहाँ पे rook captures on D one Black ने खेला and after rook captures on D one अब जो है उन्होंने वापस से बिशप डी सेवन खेला and now knight to E four. So फिलहाल के लिए थ्रेट है दोस्तों bishop to G five and then knight to F six जो कि कम्प्लीटली विनिंग है। सो इसीलिए एफ सिक्स गेम में खेला गया। सो अब अगेन वीडियो को पोज कीजिए और सोचिए कि इस पोजीशन में White ने क्या खेला होगा।
रेडी दोस्तों, यहाँ पे जैसे ही White ने देखा कि ई सिक्स पोन जो है वो वीक हो चुका है, ई सिक्स स्क्वायर वीक हो चुका है, तो उसका डिफेंडर है bishop. So simply rook captures on D seven. So अगर आप जो है क्वीन से मारते हो तो के देन जो है bishop captures on E six, जिसमें हमें क्वीन मिल रही है, और साथ साथ जो है नाइट कैप्चर्स एफ सिक्स आते ही रुक भी चला जाएगा और ये पॉन जो है हमें आराम से विन दिलवा देगा। So rook captures on D seven के बाद गेम में खेला गया king captures on D seven, but फिर भी दोस्तों यहाँ पे बिशप कैप्चर्स ई सिक्स जो है वो कम्प्लीटली विनिंग है, क्योंकि अगर आप चेक को सेव करते हो विथ से ओके किंग टू से सी सेवन, राइट, और इस केस में हम जा सकते हैं actually just bishop captures on E eight के लिए, sorry bishop captures on G eight के लिए, और जैसे ही जो है आप मेरी क्वीन को कैप्चर करते हो इस पर्टिकुलर पोजीशन में, यहाँ पे White जो है वो आराम से विन हो रहा है, अपना बिशप मूव कर सकता है and then pawn promotion into a queen खेल सकता है। फिलहाल के लिए चेकमेट की थ्रेट है तो उसको हम जो है इजीली कवर कर सकते हैं लाइक विथ नाइट टू जो है डी थ्री, और बाद में बिशप को मूव करेंगे एंड then game game जो है उसको आराम से विन कर देंगे, right. So okay bishop into E six के बाद गेम में एक्चुअली Black ने खेला queen captures on E six. So अब knight capture E six of course यहाँ पे विनिंग जैसा ही है, बट उसमें किंग कैप्चर्स और उसके बाद जो है knight capture F six possible नहीं है, किंग जो है नज़दीक आ रहा है। सो अगेन वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि आप क्या खेलोगे। रेडी। अब दोस्तों आया knight to C five check और ई सिक्स पे जो है क्वीन फ्री में जा रही है। सो इसीलिए इस पर्टिकुलर पोजीशन में एक्चुअली Black ने रेजिग्नेशन दे दिया, क्योंकि ऐसे आप जो है किंग को मूव भी करते हो, ऑफकोर्स आप जो है एफ सिक्स को कवर कर रहे हो, बट देन दोस्तों सिंपली इधर जो है knight captures on just E six और ये पोजीशन जो है वो एक्चुअली White के लिए कम्प्लीटली विनिंग है। हमारे पास देखिए कितने जो है पीसेस है, रुक के बदले में तीन, और ये रुक जो है कुछ काम ही नहीं कर रहा, कोई भी जो है ओपन फाइल पे आ नहीं सकता, राइट। ऑफकोर्स वो जो है जा सकता है सिर्फ ई एट के लिए, बट उधर भी कुछ काम का नहीं है। सो तीन minor pieces plus pawn on G seven win दिलवाने के लिए काफ़ी है। सो इसीलिए इस पर्टिकुलर पोजीशन में एक्चुअली Black ने रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों कैसी लगी आपको Geoff Chandler की ये जो है पावरफुल अटैकिंग गेम और उनका एक Queen Sacrifice. I hope मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।